Hello everyone, this is Akash Vijayan and you are watching Achieve IAS and welcome back to the Hindu Analysis. आज है हमारी 17 January 2021 और फिर से हमारा समय हो गया है The Hindu की एनालिसिस का। आज संडे है तो इतने कुछ ज़्यादा आर्टिकल्स आज मिले हमें मिलेंगे नहीं, लेकिन कुछ कुछ आर्टिकल्स आज थोड़े से इंपॉर्टेंट ज़रूर हैं, ज़्यादा नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, ये मतलब एग्ज़ाम के लिए तो नहीं है पर फिर भी एक बार कर लेते हैं। WhatsApp pushes policy roll out to May 15। जो व्हाट्सएप ने अपना जो पॉलिसी में जो अपडेट वो लेकर आए थे प्राइवेसी पॉलिसी में, जिसको लेकर काफ़ी बैकलैश उनको टॉलरे सहने को मिला था, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने काफ़ी क्रिटिसाइज़ जो है व्हाट्सएप को किया था। और ऐसी भी बातें चली थी कि सिग्नल जो आपका एक यूके का ऐप है या फिर Telegram को भी है जो लोग लोगों ने काफ़ी प्रमोट किया कि व्हाट्सएप को बॉयकॉट करना चाहिए हमें और Telegram और सिग्नल जैसे ऐप्स को हमें जो है ज्वाइन करना चाहिए। तो अब इसी सब के चलते व्हाट्सएप ने जो उसकी पॉलिसी थी जो आपकी पहले एटीन फेब एटीन सॉरी एटीन नहीं एट फेब को जो आपकी लागू होने वाली थी, उसको अब एक्सटेंड करके मई फिफ्टीन तक उसको मतलब पोस्टपोन कर दिया है कि हम जो है मई फिफ्टीन तक उसको पोस्टपोन कर रहे हैं, मई फिफ्टीन से हम जो है उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो तीन महीने का एक्सटेंशन इसको दिया गया है। और आज तो अगर आपने देखा होगा जो लोग व्हाट्सएप यूज़ करते होंगे तो उनका जो स्टेटस वाला जो सेक्शन होता है वहाँ पे व्हाट्सएप की तरफ से एक स्टेटस लगाया गया जहाँ पे उन्होंने ये क्ले क्ले इन्होंने लिखा है कि हम जो है आपकी प्राइवेसी को नहीं ब्रीच करते हैं, हम कोई भी चीज़ आपकी नहीं तो सुन सकते हैं ना ही हम पढ़ सकते हैं, आपकी सारी चैट, सारी कॉल, सारी वीडियो सब कुछ जो है एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है, हमारा कोई भी हक, हमारा कोई भी एक्सेस जो है उन चैट्स तक नहीं हो पाता है। तो ये जो है व्हाट्सएप ने क्लैरिफाई करने की कोशिश की है। तो अगर व्हाट्सएप को सच्ची में अगर कॉन्फिडेंस लोगों का जीतना है तो कुछ कंक्रीट स्टेप उसको डेफिनेटली लेने पड़ेंगे। और वहीं अगर हम व्हाट्सएप की बात करें मार्केट बेस की, इंडिया में क्या है, तो इंडिया में जो है सबसे बड़ा मार्केट बेस व्हाट्सएप का है। Four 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 hundred million users जो है वो आपके इंडिया में व्हाट्सएप यूज़ करते हैं। We are now moving back to the date on which people will be asked to review and accept the terms. No one will have their account suspended or deleted on February 8. पहले यह था कि फरवरी 8 तक जो लोग इस नई पॉलिसी को अप्रूव नहीं करते उनका जो अकाउंट था वो या तो सस्पेंड हो जाता या उसको डिलीट कर दिया जाता। तो अब जो है फॉर the time being इसको रोक दिया गया है, इस पर जो है एक होल्ड लगा दिया गया है। तो आगे हम देखते हैं कि व्हाट्सएप क्या स्टेप लेता है। Then हमारा नेक्स्ट एक आर्टिकल है between public health and global politics. ये हमारा डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड आपका एक आर्टिकल है। डब्ल्यू एच ओ काफ़ी आपका हेडलाइंस में रहा था इस पूरे साल, मतलब पिछले एक साल में अगर हम बात करें तो, क्योंकि जो आपका कोरोना वायरस पैंडेमिक आया था उसकी हैंडलिंग को लेकर काफ़ी काफ़ी क्रिटिसिज्म डब्ल्यू एच ओ का हुआ था। और जो उसके डब्ल्यू एच ओ के जो चीफ़ हैं डॉक्टर टेड्रोस, उनका उनको उनकी भी काफ़ी निंदा की गई थी। उनको जो है चाइना का एक दोस्त बताया गया था। डोनाल्ड ट्रंप ने जो है डब्ल्यू एच ओ को लीव भी करवा दिया, मतलब अमेरिका को जो है डब्ल्यू एच ओ से विड्रॉ कर लिया। इससे काफ़ी असर जो है वो डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग पे हमें देखने को मिल सकता है, काफ़ी मतलब भारी असर देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर हम अमेरिका की बात करें तो America one of the largest funders था इसका, डब्ल्यू एच ओ का, ठीक है। तो the W H O catapulted to center stage by COVID nineteen pandemic is not different. Its funding comes from countries और member states paying their assessed contributions and voluntary contribution from member states and other partners. तो इसमें आपके स्टार्टिंग में फंडिंग के बारे में बताया गया कि इसकी जो फंडिंग है वो आपकी मेंबर स्टेट्स के द्वारा की जाती है, ठीक है। कुछ आपकी असेस्ड कॉन्ट्रीब्यूशंस होते हैं और कुछ आपके होते हैं वॉलंटरी कॉन्ट्रीब्यूशंस। तो 72 ईयर्स पहले जो है आपका ये एग्जिस्टेंस में आया था, और इसको अगर हम बात करें तो कई बार जो है इसका क्रिटिसिज्म जो है किया गया है, more so in the past year, but it has always been called on to anchor and guide member, member nations in times of a global health crisis. लेकिन फिर भी डब्ल्यू एच ओ की एडवाइस जो है उसकी तरफ से uh, एक क्लैरिफ एक आप कह सकते हैं कि एक सर्टिफिकेशन मांगा जाता है। कोई भी आप वैक्सीन अप्रूव करेंगे या कोई आप स्टेप बताएंगे तो अगर डब्ल्यू एच ओ का नाम उसमें जुड़ जाता है तो लोगों का विश्वास जो है उसमें बढ़ जाता है। लेकिन ये जो पिछला आपका एक साल बीता उसमें कुछ ऐसी घटनाएं घटी जिसके बाद लोगों का विश्वास डब्ल्यू एच ओ में जो है डेफिनेटली कम हुआ होगा। पहले के टाइम पे जो इसकी निंदा की गई थी वो इतने लोगों तक पहुंचती नहीं थी क्योंकि कम्युनिकेशन चैनल्स इतने सारे नहीं थे, ठीक है, टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं थी। अब क्या सोशल मीडिया है तो सब कुछ जुड़ा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें जो है बहुत जल्दी लोगों तक पहुंच जाती हैं। तो इस वजह से जो है लोगों ने काफ़ी इसके बारे में सुना होगा, देखा होगा। तो शायद इस बार का जो क्रिटिसिज्म है उसका अफेक्ट हमें कुछ ज़्यादा ही बड़े लेवल पे देखने को मिले। तो फिर हमें बताया गया कि 1948 में इसको फाउंड किया गया था। उस टाइम पे जो है इसके आपके सिक्सटी वन मेंबर्स थे, ठीक है। Its precursor was the Office of International Public Health. इससे पहले का जो आपका ऑफिस था जो डब्ल्यू एच ओ के जैसा सिमिलर काम करता था उसका नाम था Office of International Public Health, जो आपका 1907 में फॉर्म किया गया था, ठीक है। तो W H O works through its country office that reports six regional office. W H O के जो है हर, हर कंट्री में जो है उनके ऑफिस हैं। इम्यूनाइजेशन ड्राइव, तो सबसे पहले जो है अगर सक्सेस की बात करें हम डब्ल्यू एच ओ की, तो इसकी सबसे बड़ी सक्सेस थी स्मॉल पॉक्स को एरेडिकेट करना, स्मॉल पॉक्स को ख़त्म करना। स्मॉल पॉक्स काफ़ी एक जानलेवा बीमारी थी जो आपकी वायरस से होती थी, ठीक है ना। It was also caused by a virus और काफ़ी डेडली ये आपकी बीमारी थी। तो इसको जो है एरेडिकेट करने में व्हाट्सअप उसका डब्ल्यू एच ओ का काफ़ी रोल था। 1796 में इसकी वैक्सीन तैयार हो गई थी बनकर, लेकिन इतना कुछ फ़ायदा उसका हो नहीं रहा था। सिर्फ डब्ल्यू एच ओ जब एग्जिस्टेंस में आया और उसने इसकी इम्यूनाइजेशन को एक बूस्ट दिया, तब जो है ये वैक्सीन आपकी हर कोने तक पहुंची और हमने फिर 1980 तक इस डिजीज़ पर काबू पा लिया। इस डिजीज़ को हमने क्या है एरेडिकेट कर दिया, ठीक है।
It was a result of the criticism that it failed to pick up rampaging Ebola in the 1990s and delaying picking up HIV AIDS early enough that the WHO rolled out the Global Public Health Intelligence Network. तो इबोला को लेकर और एच आई वी एड्स को लेकर काफ़ी क्रिटिसिज्म जो है डब्ल्यू एच ओ का हुआ। तो यही एक कारण था कि फिर 1997 में डब्ल्यू एच ओ ने एक global public health intelligence network का की जो है इनॉग्रेशन किया, मतलब उसको जो रोल आउट रोल आउट किया टू प्रिडिक्ट पोटेंशियल एपिडेमिक्स, ताकि जो आपकी एपिडेमिक्स आने वाले हैं पोटेंशियल एपिडेमिक्स, उनको जो है प्रेडिक्ट किया जा सके इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल करके, ठीक है। Information on the internet and function as an early warning alert. With the growing use of the internet, such a system gains better traction, and in two thousand, in 2000 it was supplemented with the Global Outbreak Alert Response Network, ठीक है। तो इसका साथ देने के लिए एक और आपका नेटवर्क आया जिसका नाम था global outbreak global out outbreak alert response network, ठीक है, ये आपका था। And yet criticism was, uh, criticism was laid at the door of the WHO because of its initial measured response to COVID-19 pandemic. और जब हमारा कोरोना वायरस जब स्टार्ट हुआ था तो स्टार्टिंग में जिस तरीके से हैंडल डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किया गया इस पूरे केस को, उसको लेके भी काफ़ी क्रिटिसिज्म जो डब्ल्यू एच ओ का किया गया, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ ने अपना स्टार्टिंग में क्या किया, सिर्फ और सिर्फ चाइना की गवर्नमेंट की तारीफ़ की ताकि चाइना की गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे से काम किया, बहुत अच्छे से जो है इसको कंट्रोल किया, हमें जो है पूरा पूरा डाटा दिया। और ये बात तो अभी क्लियर हो ही गई थी कि कितना कोऑपरेटिव चाइना है, क्योंकि कुछ दिनों पहले चाइना ने डब्ल्यू एच ओ के एक्सपर्ट्स को एंट्री देने से मना कर दिया था। वो एक अलग बात है कि बाद में दे दिया, अभी आपको एक दो दिन पहले जो है परमिशन दे दी गई एंट्री की, लेकिन उससे पहले जो है साफ तरीके से जो है चाइना ने मना कर दिया था कि हम जो है अभी आपको एंट्री नहीं दे पाएंगे, ठीक है। तो कितना अच्छा काम यहाँ पर चाइना की गवर्नमेंट ने किया ये तो हमें पता ही है, ठीक है। वो एक अलग बात है कि, कि, कि किसी डब्ल्यू एच ओ के किसी चीफ ने क्या बोला वो एक अलग बात है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में तो उन्होंने ये भी कहा था कि ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन जो है हमें इस वायरस का देखने को नहीं मिलता, तो वो भी बाद में गलत प्रूफ हो गया ना। For the moment doctor Tedros said W H O does not recommend any broader restriction. उन्होंने स्टार्टिंग में कहा था कि हम जो कोई ब्रॉडर रेस्ट्रिक्शन नहीं चाहते हैं, ठीक है। We recommend exit screening at airports, मतलब वो सिर्फ स्क्रीनिंग के बारे में बोलते थे कि आप जो है एयरपोर्ट्स पर स्क्रीनिंग कर सकते हैं, ठीक है। As a precaution, we should have seen many more cases outside by now and probably deaths if it were not for the government's effort. तो उन्होंने ये भी कहा था कि अगर चाइना की गवर्नमेंट अच्छे से काम नहीं करती जिस तरह का काम उन्होंने किया, मतलब काफ़ी सराहनीय उनके विचार में था ये, ठीक है। अगर उनका वो ये काम नहीं करती तो काफ़ी ज़्यादा आपको केसेस जो है चाइना के बाहर देखने को मिलते और मृत्यु भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती, ठीक है। तो ये कहने में उन्होंने थोड़ी जल्दी दिखा दी, थोड़ा टाइम रुक जाते तो सब पता लग जाता। The speed which with which China detected the outbreak, isolated the virus, sequenced the genome and shared it with WHO and the world are very impressive. उन्होंने ये कहना था कि जिस स्पीड से जो है सब कुछ चाइना ने किया, डिटेक्ट किया इस वायरस को, फिर आइसोलेट किया, फिर उसकी जीनोम सीक्वेंसिंग की, उसके बाद डब्ल्यू एच ओ के साथ शेयर किया, मतलब बहुत इंप्रेसिव इंप्रेसिव था, बहुत तारीफ़ की भाई, बहुत ज़्यादा तारीफ़ की।
तो फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये जो है एक ट्रांसपेरेंसी दिखाता है चाइना की, मतलब ट्रांसपेरेंसी। एक सेंटेंस में आप चाइना भी इस्तेमाल कर रहे हो, फिर ट्रांसपेरेंसी भी इस्तेमाल कर रहे हो, ये तो बिल्कुल उल्टा उल्टा हो गया ना। जैसे एक सेंटेंस में आपने लेफ्ट राइट इस्तेमाल कर लिया, ठीक है, तो वैसे ही एक सेंटेंस में चाइना और ट्रांसपेरेंसी को अगर इस्तेमाल कर लिया तो ऑक्सीमोरोन जो आपका अलंकार होता है ना इंग्लिश वाला, फिगर ऑफ स्पीच, ठीक है, वो हो गया आपका तो यहाँ पे, ठीक है। एनीवे then changing statements, जो स्टेटमेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा चेंज किए गए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, ठीक है। पहले तो मास्क मास्क को लेकर काफ़ी स्टेटमेंट्स में चेंज आया कि मास्क पहनिए, उसके बाद फिर कहा कि मास्क से भी शायद ना हो, मतलब ऐसे चेंजेस देखने को मिले। फिर हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन की एफिकेसी पे बार बार स्टेटमेंट्स को चेंज किया गया। Then mode of transmission पे अपने स्टेटमेंट्स को काफ़ी चेंज किया गया। तो कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों से बताया जो है काफ़ी क्रिटिसिज्म जो है डब्ल्यू एच ओ का बढ़ा, काफ़ी ज़्यादा बढ़ा, ठीक है। कुछ लोगों ने डब्ल्यू एच ओ को ये लिख दिया वर्ल्ड हेल्पलेस ऑर्गेनाइजेशन, जैसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है ना उसका पूरा एब्रीवेशन, तो उसको क्या कर दिया वर्ल्ड हेल्पलेस ऑर्गेनाइजेशन। तो कुछ इस तरह की चीज़ें जो है हमें पिछले एक साल में देखने को मिली। देन बात करें सॉलिडारिटी ट्रायल की, तो ये क्या है? सॉलिडारिटी ट्रायल जो है आपके एक, आप कह सकते हैं बहुत बड़े लेवल के आपके इंटरनेशनल क्लिनिकल ट्रायल्स हैं, जहाँ पर सिर्फ वो लोग एक रोबस्ट डाटा कलेक्ट करना चाहते हैं जिसके माध्यम से वो कोविड नाइन्टीन का इफेक्टिव ट्रीटमेंट ढूंढ सकें। It was designed to accelerate the process of conducting randomized clinical trials which normally take years to design, conduct and see the results. ठीक है, तो इसमें जो कोलैबोरेशन किया गया वो आपका यूरोपियन कमीशन और कुछ आपके मल्टीपल पार्टनर्स भी थे इसमें बहुत सारे, ठीक है, उन सब के साथ जो है यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने कोलैबोरेट करके आपके सॉलिडैरिटी ट्रायल्स को कंडक्ट करवाया। ठीक है, तो अगर आपके एग्जाम में है कि सॉलिडारिटी ट्रायल क्या थे, तो आप जो है डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड जो आपका ऑप्शन हो, मतलब क्लिनिकल ट्रायल से रिलेटेड, तो ठीक है, आप उसको ही जो है यहाँ पर मार्क करेंगे। तो नेक्स्ट आपका है the sustained fight against the trans fats. ये आपका The Hindu की एनालिसिस में हमने कवर किया था, लेकिन अगर ये आज आया है तो हमें जो है इसको हम करेंगे फिर से, क्योंकि जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी थी तो उनको जो है इसके बारे में पता लगना चाहिए। ठीक है, तो 29 दिसंबर 2020 को जो आपकी food safety and standard authority of India है, उन्होंने कहा था कि जो ट्रांस फैटी एसिड्स की जो परमिसिबल लिमिट है वो 2021 में आपकी थ्री परसेंट होनी चाहिए। ठीक है, देन उसके नेक्स्ट ईयर आपकी टू परसेंट, और अभी की जो आपकी करंट लिमिट है वो आपकी फाइव परसेंट तक थी, थी मतलब इस साल जो है वो आपकी थ्री परसेंट हो जानी चाहिए, अगले साल आपकी टू परसेंट तक हो जानी चाहिए, और वही ये लिमिट आपकी लास्ट ईयर तक आपकी फाइव परसेंट थी। ठीक है, तो जो आपके न्यू रूल्स थे वो आपके किस पे अप्लाई होते हैं? ठीक है, वो आपके अप्लाई होते हैं एडिबल रिफाइंड ऑयल्स, वनस्पति। ठीक है, आपने डालडा नाम सुना होगा, डालडा, ठीक है, रिफाइंड, आपने फॉर्च्यून का रिफाइंड जो ऑयल आता है, ठीक है, उनके बारे में सुना होगा, उनमें आपके ट्रांसफैट्स होते हैं, तो उन पर जो है आपकी लिमिट अप्लाई की जाएगी। ठीक है, अब क्या वो क्यों की जा रही है, क्या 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 रीज़न है इस सब के पीछे, वो हम आगे बात करते हैं।
ठीक है, तो ट्रांस फैट्स होते क्या हैं और वो हार्मफुल क्यों है? तो अगर हम बात करें ऑयल्स की, तो ऑयल्स में जो आपके हमें फैट्स देखने को मिलते हैं ना, वो आपके तीन तरीके के होते हैं। तीन तरीके के जो मैंने हाईलाइट कर रखे हैं यहाँ पे, monosaturated, sorry mono unsaturated, poly unsaturated and saturated fatty acids, या फिर इसका दूसरा नाम भी आपका ट्रांस फैटी एसिड्स। ठीक है, तो आपके तीन तरीके के ये होते हैं। तो उसमें आपके दो जो स्टार्टिंग है ना, mono unsaturated and poly unsaturated, ठीक है, तो ये आपके काफ़ी हेल्दी फैट्स में इनको कंसीडर किया जाता है और ये बॉडी के लिए काफ़ी एसेंशियल बताए जाते हैं। They help absorb some vitamin, vitamin को अब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं, and minerals and build cell membrane, cell membrane को बिल्ड करने में ये हेल्प करते हैं। ठीक है, और वहीं बात करें हम थर्ड वाले की, ठीक है, थर्ड वाला कौन सा आपका सैचुरेटेड फैटी एसिड्स या फिर आपका ट्रांस फैटी एसिड्स। तो ये जो है ये हार्मफुल होते हैं जो आपकी आर्टरीज़ होती हैं, ठीक है, जो आपकी आर्टरीज़ होती है उनमें ये क्लॉगिंग का काम करते हैं, ठीक है, जिसके वजह जिसकी वजह से हाइपरटेंशन बढ़ता है, हार्ट अटैक्स आने तक के भी चांसेस बढ़ जाते हैं और कार्डियोवास्कुलर जो आपकी डिजीज़ होती हैं, इश्यूज़ होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो जो आपका ये सैचुरेटेड फैट है, फैटी एसिड है, ये काफ़ी हार्मफुल हमारी बॉडी के लिए है, क्योंकि ये आपकी जो आर्टरीज़ है उनको वहाँ पर क्लॉगिंग ये कर देता है और इसकी वजह से आपको हाइपरटेंशन, हार्ट अटैक्स या फिर कार्डियोवास्कुलर इश्यूज जैसे आपकी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ठीक है, तो ज़रूर प्लीज़ आप ये याद रखना ये सब। तो ये जो है इस वजह से जो है इसको लिमिट लगाने की बात यहाँ पे की गई है। तो how did India and the other nation started acting it, तो इस वजह से तो इस पर जो है क्या जो है किया इंडिया और बाकी के देशों ने, तो 2018 में डब्ल्यू एच ओ ने ये कहा कि जो ट्रांस फैटी एसिड है उसको जो है हम 2023 तक बिल्कुल एलिमिनेट कर देंगे उसका यूज़। तो फिर एक, एक step by step guide guide जो है उन्होंने निकाली, जिसका नाम था आपका रिप्लेस। ठीक है, रिप्लेस, ये देखिए, ठीक है, इसको प्लीज़ आप याद रखना। ठीक है, रिप्लेस, कोई अगर एग्जाम में पूछा जाए कि रिप्लेस क्या है तो आप बता सकते हैं कि मतलब step by step step by step guide of removing या फिर of elimination elimination of industrially produced T F As, trans fatty acids. ठीक है, 2023 तक जो है इसकी डेडलाइन यहाँ पर बताई गई थी। तो फिर उसके बाद 2003 में जो डेनमार्क आपकी कंट्री है, ठीक है, वो पहले एक ऐसा देश बना जिसने ट्रांस फैटी एसिड्स को बिल्कुल तरीके से बैन कर दिया 2003 में। ठीक है, उसके बाद अगले पाँच सालों में चिले और स्विट्ज़रलैंड ने भी जो है ये सिमिलर स्टेप उठाया। फिर अगर हम बात करें 2020 तक, तो डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक आज तक ऐसी आपकी 58 कंट्रीज़ हो चुकी हैं जिन्होंने एक कानून बना दिया है T F S T F S को कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, और लेकिन अभी ये बात है कि 58 कंट्रीज़ ने तो बना दिया, लेकिन 100 कंट्रीज़ अभी ऐसी हैं जहाँ पर हमें स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की ज़रूरत है। Last year 11 of the 15 countries that account for two thirds of deaths link to the trans fats still needed to act. तो पिछले साल अगर हम बात करें कि टोटल मृत्यु जो है इस वजह से कितनी हुई, तो 15 में से 11 देश आपके ऐसे हैं, ठीक है, जहाँ पर जो है एक्शन लेने की स्ट्रिक्ट ज़रूरत है। ठीक है, दीज वर, और ये आपकी 11 कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, ठीक है, ये आपकी 11 कंट्रीज़ हैं, दिखाता हूँ।
ये Azerbaijan, Bangladesh, Bhutan, Ecuador, Egypt, India, Iran, Mexico, Nepal, Pakistan, Republic of Korea, ठीक है। तो यहाँ पर जो है स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो what is next, civil society organisation in India are pushing for a, are pushing for a cap of 3% for 2021 and 2% for 2022, ठीक है। तो ये लिमिट यहाँ पे बात की गई है कि दो, 2021 में 3%, 2022 में 2%, ठीक है। ये सिर्फ आपकी ट्रांस फैट जो आपके ऑयल में या फैट्स में होते हैं, ठीक है, सिर्फ उन्हीं पर नहीं बल्कि आपका जितना भी खाना होता है, जितने भी प्रकार का जो आपका खाना होता है, खाद्य पदार्थ, उन सब पे जो है ये आपकी लिमिट अलग लगाई जाए, ऐसी जो है मांग उठाई जा रही है। According to those engaging with the government on the subject, a regulation for this is likely to is likely soon. तो इस चीज़ के लिए शायद आपका एक कानून भी आ जाए, ऐसा जो है कहा जा रहा है। But a bigger challenge will be implementation. तो इम्प्लीमेंटेशन जो है वो सबसे बड़ा यहाँ पर एक चैलेंज रहने वाला है, क्योंकि ये जो आपका स्टेट सब्जेक्ट हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे जो आपके स्टेट अथॉरिटीज़ है उन पर पूरा दारोमदार आ जाता है। The F S S C I will need to pursue local governments to improve surveillance, inspection of food premises, sampling of food products and etcetera, ठीक है। तो अगर इम्प्लीमेंटेशन हमें पूरी स्पिरिट में करना है तो फिर कहीं ना कहीं जो आपकी फूड, जो आपकी ये एफ एस एस आई है उसको लोकल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट जो है इन सबको परस्यू करना पड़ेगा कि वो जो है इम्प्लीमेंटेशन अच्छे से करें, जितनी मॉनिटरिंग है, सैम्पलिंग है, रेगुलर ट्रेनिंग, इंस्पेक्शन, सर्वेलियंस जो है इन सबको काफ़ी अच्छे से करें, ठीक है। तो ये काफ़ी अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाता है तो काफ़ी हेल्दी जो है ये सब कुछ हो, हो जाएगा आपका फिर आने वाले समय में। तो नेक्स्ट है आपका can court stay laws made by the legislature. जैसे कुछ दिनों पहले ये आपका क्यों आया है, ये आपका आर्टिकल में इस वजह से आया है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जो आपकी 3 फार्म लॉज हैं उन पर स्टे लगा दिया था ताकि एक कमेटी जो है वो बैठ सके, उसके बाद ये कंक्लूजन जो है वो सरकार और फार्मर यूनियंस के बीच में निकाल, निकाला जा सके, ठीक है। तो अब ये है कि क्या कोर्ट के पास पावर है कि वो लेजिस्लेचर के द्वारा बनाए गए किसी कानून को रोक सके, उस पर जो है स्टे लगा सके, ठीक है। The Supreme Court recent order staying the implementation of 3 farm laws while appointing a 4-member committee to thrash out issues between agitation farmers and union government have been criticized in some quarters. तो इनको इसका जो है क्रिटिसाइज यहाँ पर इसको क्रिटिसाइज किया गया है। In particular many have questioned suspension of action under the laws as as just interim orders are extremely rare, क्योंकि ऐसे इंस्टेंसेस काफ़ी रेयर आपके होते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या जस्टिफिकेशन दी अपने इस एक्ट की, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि कोर्ट जो है बिल्कुल पावरलेस यहाँ पर नहीं आती है, ठीक है। This means that it was apparently making a distinction between staying a law and staying its implementation और एनी एक्शन अंडर it, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर कहा है कि हम जो है कानून को नहीं रोक रहे हैं, हम जो सिर्फ कानून का जो इम्प्लीमेंटेशन है वो रोक रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। उन्होंने यहाँ पर डिस्टिंक्शन दी, ठीक है, कि हम बिल्कुल पावरलेस यहाँ पर नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा कि मराठा रिजर्वेशन इशू के ऊपर जो आपका एक सिमिलर स्टे लगाया गया था कानून पर, ठीक है। तो उन्होंने जो है ये ऑर्डर भी यहाँ पर साइट किया, मतलब उसको उसका भी जो है यहाँ पर इस्तेमाल किया, मतलब एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इस तरीके से जो यहाँ पर अपनी जस्टिफिकेशन दी। तो कोर्ट की अगर हम पावर की बात करें कि कोर्ट्स के पास संविधान के अकॉर्डिंग क्या पावर होती है, ठीक है, एक लॉ के ऊपर, तो ये होता है कि जुडिशल रिव्यू जो आपका होता है उसमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों के पास ये पावर होती है कि वो किसी भी कानून को, कानून की जो है कॉन्स्टिट्यूशनलिटी को चेक कर सकते हैं, ठीक है, कि वो संवैधानिक है या असंवैधानिक है, ठीक है। और अगर वो किसी फंडामेंटल राइट को वायलेट करता है कोई कानून, या फिर वो सेंट्रल लॉ के अगेंस्ट में कहीं अगर जाता है, ठीक है, या फिर जो वो कानून बनाया गया है वो जिस अथॉरिटी के द्वारा बनाया गया है वो उसकी पावर में नहीं आता है, ठीक है, उसका वो सब्जेक्ट नहीं है, तो जो है मतलब उसकी जूरिस्डिक्शन में अगर वो नहीं आता है तो जो है ये आपके तीन ऐसे ग्राउंड्स हैं जिनके बेसिस पर एक कानून को असंवैधानिक यहाँ पर घोषित किया जा सकता है। तो इन तीनों में से कोई एक चीज़ तो यहाँ पर सरकार सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यहाँ पर हाईलाइट नहीं की गई कि इनमें से एक भी चीज़ नहीं बताई गई कि भाई इनमें से एक ये इन तीनों में से एक क्वालिफिकेशन को जो है आपका ये कानून क्वालिफाई कर रहा है, तो इस वजह से यहाँ पर स्टे लगाया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर तो ऐसा कुछ बताया ही नहीं गया ना। However, interim order staying or suspending laws enacted by the legislature are frowned upon by constitutional courts and legal scholars. The general argument is that unless there are compelling reasons such as a flagrant lack of constitutional validity or absence of legislative competence, a law ought not to be stayed. ठीक है, तो आपके जो लॉ लीगल स्कॉलर्स हैं उनका ये कहना है कि अगर कोई कानून किसी फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट में नहीं जा रहा, या फिर आ, आ, जो लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस है एक अथॉरिटी का जिसने उसको बनाया है, ठीक है, वो उसकी कॉम्पिटेंस अथॉरिटी कॉम्पिटेंस से बाहर नहीं है, तो आप किसी कानून पर स्टे नहीं लगा सकते, उनका ऐसा कहना है, ठीक है। तो अगर संविधान के अकॉर्डिंग हम देखें तो ये सब बात सच है बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर कोई भी एक रीज़न जो है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नहीं दिया गया है। Why is it considered unusual for a court to suspend a law or its operation? तो इसको अनयूजुअल क्यों कंसिडर किया जाता है? The main principle is that suspending a law made by the legislature goes against the concept of separation of power. तो पहला आपका जो यहाँ पर आर्गूमेंट दिया गया है वो ये कि सेपरेशन ऑफ पावर के अगेंस्ट में जाता है, क्योंकि कानून बनाना या फिर सोलो कराना वो एक लेजिस्लेचर का काम होता है, ठीक है, विधान पालिका का वो काम होता है। तो यहाँ पर जो है जुडिशरी ये काम नहीं कर सकती, ठीक है, ऐसा कहा गया है। तो मैंने The Hindu की एनालिसिस में आपको बोला भी था कि आप जो है इसको एक थॉट देना और ये जानने की कोशिश करना कि ये जो एक्ट यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने किया है वो जुडिशियल ओवररीच है या जुडिशियल एक्टिविज्म है, ठीक है, और दोनों में से कुछ भी है तो कितना वो पॉजिटिव है कितना नेगेटिव है, ठीक है। जुडिशियल ओवररीच अगर वो होता तो डेफिनेटली नेगेटिव ही होता है, लेकिन जुडिशियल एक्टिविज्म कुछ कुछ केसेस में आपका पॉजिटिव भी होता है।
तो वो जो है आप फिर से एक बार उसको सोचने की कोशिश करना कि जुडिशियल एक्टिविज्म है, जुडिशियल ओवररीच या फिर कोई और आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है, ठीक है। मैं अपने व्यूज़ इस पर आपको ज़रूर बताऊंगा, ठीक है, जब नेक्स्ट टाइम इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे तो जब तक आप एक बार सोच सोचिए। The second principle is that there is a pre-, uh, presumption that every law enacted by any leg-, legislature is constitutional and, and valid. The onus is on those challenging it to prove that is it is not. Therefore, courts are circumspect when hearing petitions seeking suspension of a law pending a detailed adjudication. The next है आपका what precedents are cited against judicial interference at an interim stage. तो ये तो को तो कौन कौन सी पहले भी ऐसे एक्ट्स हैं, ठीक है, ज-, अ, मतलब ऐसे सिचुएशन आई है जहाँ पर ऐसा किया गया है, ठीक है। Case law suggests that in some cases high courts indeed stayed the operation of some laws, however the Supreme Court took a dim view in that, ठीक है। तो मतलब ऐसे पहले हुआ है कि सुप-, हाई कोर्ट्स ने जो है एक स्टे लगा दिया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसका उल्टा किया है, ठीक है, मतलब वो स्टे हटा दिया गया है। तो 1984 में आपका जो, अ, म्यूनिसिपल टैक्स था, ठीक है, operation of municipal tax Siliguri municipality and others versus Alamendu Das and others, ये आपका केस था, ठीक है, 2013 में, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि जो स्टे लगाया गया था उसको रिमूव कर दिया था, ठीक है। तो ये आपके कुछ यहाँ पर बताए गए हैं। एक आपको फिर यहाँ पर cigarettes and other tobacco products act 2003, ठीक है, ये सब आपको यहाँ बताया गया है। Then यहाँ पे आपके केसेस के नाम भी लिखे हैं, तो इनको आप एक बार देख सकते हैं पोस्ट करके। And then US and section 230, तो सेक्शन 230 क्या है, ठीक है, सेक्शन 230 आपका जो है कम्युनिकेशन डिसेंसी एक्ट, जो आपका वहाँ का यूएस का एक कानून है उसका पार्ट है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें आपका ये होता है कि जो आपके सोशल मीडिया, अ, टेक, अ, कंपनीज़ हैं, जैसे कि ट्विटर है, जैसे या गूगल है, ठीक है, गूगल आपकी टेक कंपनी है, या फिर फेसबुक, तो ये तो क्या होता है कि इनके यूज़र्स ने जो भी कुछ किया है, जो भी कुछ आपका लिखा गया है या कुछ भी किया गया है, ठीक है, उस के लिए लायबल जो है इन कंपनीज़ को नहीं माना जाएगा। मान लीजिए ट्विटर पे किसी ने कुछ लिख दिया, ठीक है, जिसको लेके जो है आपकी जो अथॉरिटीज़ हैं वो ऑफेंड हो गई, उन्होंने कहा कि ये आप ऐसा नहीं कर सकते, तो उसके लिए लायबल जो है ट्विटर को नहीं माना जाएगा। इस लॉ के तहत जो है ये प्रोटेक्शन ट्विटर को मिलती है, ठीक है, सेक्शन 230 के अंदर, ठीक है। तो यही है कि मान लीजिए अगर मैंने कुछ लिख दिया ट्विटर पे, ठीक है, जो कि गलत है और जिसको, जिसको लेके जो है सरकार एक एक्शन लेना चाहती है, तो वो एक्शन जो है वो मेरे ऊपर लिया जाएगा, वो ट्विटर के ऊपर नहीं लिया जाएगा, ठीक है। ट्विटर जो है प्रोटेक्टेड है, ठीक है, ट्विटर के पास इम्यूनिटी है, ठीक है। मैं यहाँ पर अमेरिका के लोगों की बात कर रहा हूँ, अमेरिका में सेक्शन 230 है, ठीक है, तो उसके अंदर ये बात की जा रही है। तो इस सेक्शन 230 को जो है आपके पॉलिटिशियंस जो हैं वो पक चुके हैं, वो चाहते हैं कि इसको रिपील किया जाए। वहीं आपकी जो ये टेक कंपनीज़ हैं वो ये चाहती हैं कि ये बना रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं फिर जो इम्यूनिटी उनको मिल रही है वो नहीं मिलेगी और उनके ऊपर जो केसेस हैं वो चलते रहेंगे, ठीक है। फिर तो उनको लाइबल माना जाएगा ना, फिर तो उनको जानबूझ कितनी ज़्यादा सेंसरिंग करनी पड़ेगी, कंटेंट्स की, ठीक है, कहीं कुछ निकल ना जाए और फिर नाम हमारे ऊपर आ जाएगा, बिल हमारे ऊपर फाड़ दिया जाएगा, ठीक है। The law was passed in the aftermath of two court cases against internet service providers. तो आपके कुछ वहाँ पर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से रिलेटेड कुछ केसेस हुए थे, तो उसके बाद आपका एक कानून पास किया गया था। तो रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स इस लॉ पर कहाँ खड़े होते हैं, उनका क्या स्टैंड है, ठीक है। तो दोनों ही जो है इसके अगेंस्ट में है। रिपब्लिकन्स का कहना है, मतलब डोनाल्ड ट्रंप की जो पार्टी है उनका यह कहना है कि ये जो आपके सोशल मीडिया जाइंट्स हैं ये कंजर्वेटिव वॉइसेस को स्टिफल करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। वहीं डेमोक्रेट्स का ऐसा कहना है कि वो सेक्शन टू थर्टी को रिपील करना चाहते हैं ताकि ग्रेटर पुलिसिंग जो है इंटरनेट पे रहने वाले कंटेंट की करी जा सके, क्योंकि वो इंटरनेट के थ्रू जो एक्सट्रीमिज्म किया जाता है, अब्यूज़ या मिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन चलाया जाता है, उसको वो टैकल करना चाहते हैं। तो वो दोनों के दोनों जो यही चाहते हैं, दोनों पार्टी यही चाहती है कि जो सेक्शन टू थर्टी है इसको रिपील किया जाए, ठीक है। और Mister Biden called for section two thirty to be revoked in twenty nineteen interview to the New York Times, ठीक है। न्यूयॉर्क टाइम्स में उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा भी था कि वो जो है सेक्शन टू थर्टी को रिवोक करवाना चाहते हैं। तो अब आगे क्या होता है, ठीक है। Following the attack on the Capitol on January six, Facebook unsuspended Mister Trump's account indefinitely, ठीक है। मिस्टर ट्रम्प का जो अकाउंट था वो सस्पेंड कर दिया गया था इंडेफिनेट काल के लिए, और इसको लेकर काफ़ी मीम्स आपके बने थे। ट्विटर ने भी ऐसा बिल्कुल सेम किया, ठीक है। और इसके बाद जो आपकी कैनोन, आपकी एक right wing conspiracy theory theory group है, ठीक है, नाम याद रखना क्या ये Q A N O N, ठीक है, capital Q capital A and then आपका स्मॉल एन ओ एन, ठीक है। तो ये नाम याद रखना, आपको हो सकता है नाम आ जाए प्रीलिम्स में कि ये क्या है, तो it is a right wing conspiracy theory group, ठीक है, तो याद रखना। तो इससे रिलेटेड आपके जो सेवेंटी थाउजेंड अकाउंट्स थे उनको भी जो है यहाँ पर आपका ब्लैक लिस्ट किया गया था, उनको भी जो है यहाँ पर आपका इंडेफिनेट काल के लिए सस्पेंड किया गया है, ठीक है। Throughout the election Twitter had labelled misleading numerous tweets in which Mister Trump called the election fraudulent. और इलेक्शन में भी जो है जो आपके डोनाल्ड ट्रंप ने कई बार कहा कि इलेक्शन जो थे वो रिग्ड इलेक्शंस थे, फ्रॉडुलेंट इलेक्शंस थे, उन पे जो ट्वीट्स किए गए थे उनको भी जो है ट्विटर के द्वारा लेबल किया गया था। काफ़ी ट्वीट्स को जो है ट्विटर के द्वारा लेबल किया गया था डोनाल्ड ट्रंप के। तो with Mister Biden stepping into the White House, Congress turning Democrat by slim margin and with the bitter election just fought, debates around section two thirty are likely to continue. तो ये जो डिबेट्स इस सेक्शन टू थर्टी के अगेंस्ट में चल रही हैं ये आपकी जो है कंटिन्यूस रहने के चांसेस हैं, और इस ये रिपील किया जाता है या नहीं किया जाता ये जो है आगे हम इसको ज़रूर देखेंगे, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग आपका ये रहने वाला है। Then migratory birds to flock to Punjab wetland, जो कि माइग्रेटरी बर्ड्स हैं वो आपके अब आपके यहाँ पर एक चीज़ का नाम इंपॉर्टेंट था, इस वजह से मैंने आपका आर्टिकल लिया है, ठीक है। पंजाब जो आपका ये वेटलैंड है ना, ठीक है, इसको लेके जो है मैंने इस आर्टिकल को लिया है, ठीक है। तो इसको देखते हैं हम, ठीक है, इसकी जियोग्राफिकल पोजीशन हम देखेंगे। और बर्ड्स के नाम अगर हम देखें तो Eurasian coot, grey leg goose, bar headed goose, gadwall मतलब gadwall and the northern shoveler and the prominent ones that could be sighted at Harike. ठीक है, तो इन सारे आपके जो ये बर्ड्स हैं ये इन्होंने जो है माइग्रेशन किया है। तो ये देखते हैं हम हरिके वेटलैंड को। तो हरिके वेटलैंड जो आपका पंजाब में लोकेटेड है, ठीक है, याद रखना हरिके वेटलैंड आपका पंजाब में है, ठीक है। और in the border of Tarn Taran Sahib district and the Firozpur district of the Punjab, ठीक है, जो आपका तरन, तरन तरन साहिब और जो आपका फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, उसके जो बॉर्डर है वहाँ पर आपके देखने को मिलता है, ठीक है। The wetland and the lakes were formed by constructing the headworks across the Sutlej river in 1953। The headworks is located downstream of the confluence of the Beas and Sutlej river just south of Harike village, ठीक है। तो ये जो आपका, आपका ये वेटलैंड है ये आपका ब्यास और सतलुज रिवर के पास आपका पड़ता है, ठीक है। तो रिवर्स के नाम ज़रूर याद रखना, ठीक है। तो बाकी की अगर न्यूज़ की बात करें तो D G C A not for Orvakal airport at Kurnool और, और ओरवाकल एयरपोर्ट इन कुर्नूल, ठीक है। तो डी जी सी है उन्होंने एक ओरवाकल एयरपोर्ट के लिए जो है अपनी सहमति दे दी है। Then Arnab hinted at military strikes in chats, ठीक है। अर्नब गोस्वामी जो आपके रिपब्लिक टीवी के एडिटर इन चीफ हैं, उनके जो आपकी व्हाट्सएप की जो चैट्स अभी आपकी लीक हुई हैं, ठीक है, बी ए आर सी के जो आपके एक्स चीफ थे उनके साथ, तो उसमें आपका बताया जा रहा है कि अर्नब गोस्वामी ने इनसे बात की थी बालाकोट एयर स्ट्राइक्स के बारे में 27 जनवरी से पहले ही, मतलब 27 जनवरी को आपकी वो एयर स्ट्राइक्स जो है कंडक्ट करवाई गई थी, तो तीन दिन पहले जो है ये बात की गई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि कुछ बड़ा होने वाला है, ठीक है, something big is going to happen. तो अगर ये बात सच थी, अगर उनको सच्ची में इस बारे में पता था, तो I don't think कि इतनी अच्छी बात है हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि इतनी क्लासीफाइड और इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इतनी इंपॉर्टेंट इंटेल अगर हम ऐसे किसी के भी हाथ में दे देंगे जो कि सरकार का भी हिस्सा नहीं है, तो फिर ये प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। तो देखते हैं सच है कि नहीं है, कितना सच इसमें है ये हम अभी नहीं बता सकते। Gyawali presses for border resolution, जो आपके नेपाल के फॉरेन मिनिस्टर हैं वो इंडिया की विजिट पर आए हुए हैं, उन्होंने बॉर्डर रेजोल्यूशन के लिए जो है यहाँ पर कहा कि हम जो है बॉर्डर रेजोल्यूशन का जो ये डिस्प्यूट है उसको, जो बॉर्डर का टेरिटरी का जो डिस्प्यूट है उसको हम सॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर सॉल्व करना चाहते हैं वो, तो मेरा ये मानना है कि पहले जाकर जो उन्होंने मैप में जो छेड़खानी अपने की है नेपाल के मैप में, उसको जो है वो आ, पहले वाली पोजीशन पर लेकर आए, ठीक है। मतलब जो ओरिजिनल पोजीशन थी वैसा ही उसको करे। आप अपनी तरफ से जो है कैसे ही मैप नहीं दिखा सकते, ठीक है। आप कोई भी टेरिटरी इंडिया के अपने मैप में नहीं दिखा सकते, वो गलत था, तो आप जो है पहले उसको करके आइए। Gujarat rivers remain highly polluted, जो कि गुजरात की रिवर है साबरमती, ठीक है, उसको जो है कंट्री की सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड रिवर के तौर पर डेजिग्नेट किया गया है, ठीक है। Then Museveni win sixth term amid allegations of rigged election, जो आपके युगांडा में मुसेवेनी जो है वहाँ पर आपके सिक्स्थ टर्म वो जीते हैं, ठीक है, इलेक्शंस में, ठीक है। लेकिन जो आपके आपके बोनी, मिस्टर बोनी हैं, उनका ऐसा कहना है कि इलेक्शन जो थे वो रिग्ड थे, ठीक है, और जो हम हैं हम जीते हैं, ठीक है। वो अपनी मतलब वो अपनी विक्ट्री जो है यहाँ पर क्लेम कर रहे हैं।
ये हमने कल के एनालिसिस में इसके बारे में बात भी की थी। Then exotic food exchange in the second millennium B C, आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले पेज पे आपको मिलेगा, ठीक है। कि उनका ये कहना है कि सिल्क रूट्स, सिल्क रूट जो है एस्टेब्लिश होने से पहले भी जो है ट्रेड काफ़ी फ्लरिश करता था, ठीक है। तो उसको आप पढ़ सकते हैं एक बार। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम आपको ही नहीं होगी, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे कल। Thank you so much. Subscribe Achieve IAS and join us on Telegram. Thank you.